Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज हम बात करेंगे भाई MEMORY MANAGEMENT की। MEMORY MANAGEMENT के हम दो पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, पार्ट वन एंड पार्ट टू, जिसके अंदर हमने पहले पार्ट में हमने देखा था पूरा जो आपका MEMORY MANAGEMENT है, उसके अंदर फिर हमने कॉन्टिग्यूअस MEMORY MANAGEMENT देखा था। सेकंड जो पार्ट था उसमें हमने पेजिंग को जो है अच्छे से डिस्कस किया था। आज वाली क्लास में हम देखेंगे VIRTUAL MEMORY क्या होता है। VIRTUAL MEMORY को डिटेल में देखने वाले हैं, ठीक है। प्लस जो है हम पेजिंग के जो एल्गोरिथम है वो हम देखेंगे, आज की क्लास में डिस्कस करें या नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करें, वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए जो है अपनी आज की क्लास जो है वो स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, कल जो हमने देखा था थ्रैशिंग क्या होता है, पेज फॉल्ट क्या होता है, डिमांड पेजिंग क्या होता है, टीएलबी, ये सब कुछ हम कर चुके थे, ठीक है। I hope आपने अच्छे से देखी होगी, नहीं देखी तो भाई लास्ट क्लास पहले देख लो, फिर उसके बाद आज वाली क्लास देखना, क्योंकि एक सीक्वेंस में चल रहा है। और OPRATING SYSTEM में आपको बता दूँ भाई पंद्रह से बीस नंबर का वेटेज रखता है भाई, पंद्रह से बीस नंबर का वेटेज रखता है DSSSB के एग्जाम में, ठीक है। प्लस अगर हम आपके जो है HSSC PGT screening की बात करें तो पाँच मार्क्स का वेटेज रखता है। और साथ में अगर मैं KVS के एग्ज़ाम की बात करूँ तो वहाँ पे भी आप सात आठ नंबर का वेटेज लगा सकते हो आराम से वर्चुअल जो आपका OPRATING SYSTEM है वहाँ से। तो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इग्नोर मत कीजिएगा, सारी क्लासेस को अच्छे से देखिएगा। तो VIRTUAL MEMORY क्या होती है? VIRTUAL MEMORY एक सेपरेशन होता है of user logical memory from physical memory, ठीक है। ध्यान से समझना, थोड़ा सा एक ट्रिक सी है, समझोगे तो एक बार में ही बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। The technique provide larger memory to user by creating virtual memory space. VIRTUAL MEMORY क्या होता है, मतलब जो यूज़र होता है ना उसको लगता है कि बहुत बड़ी मेमोरी है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। हम क्या करते हैं, कई बार क्या होता है जो प्रोसेस होती हैं which is larger than the physical memory. जैसे ये आपकी मेन मेमोरी है, ये आपकी मेन मेमोरी है और एक ही प्रोसेस जो है वो इस मेन मेमोरी से बड़ी आ जाती है, ठीक है। तो उस केस में क्या करोगे आप, एक ही प्रोसेस को मेन मेमोरी में नहीं लेके जा पा रहे हो, तो उस पे उस उस केस में आप क्या करते हो, VIRTUAL MEMORY को यूज़ करते हो। VIRTUAL MEMORY क्या करता है कि इस प्रोसेस को नंबर ऑफ पेजेस में डिवाइड करता है और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पेजेस हैं वो हम लेके जाते हैं भाई कहाँ पर, आपके जो है VIRTUAL MEMORY के अंदर, जिससे हमें लगता है कि बहुत सारी प्रोसेस आ गई है, भाई इतनी बड़ी बड़ी प्रोसेस आ गई है, इसका तो जो साइज़ है वो बहुत ही बड़ा है, लेकिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, we can have more process executing, क्योंकि ये फैसिलिटी प्रोवाइड करती है user to create a process which larger than physical memory space. We can have process executing memory in time. ये डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग को इंक्रीज करती है, क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ प्रोसेस को लेके जा रही है वहाँ पर। With the VIRTUAL MEMORY technique we can execute a process which is only partially loaded in memory. Partially loaded का मतलब ये है कि ये पूरी प्रोसेस को लोड ना करके सिर्फ कुछ पार्ट को लोडेड करती है। समझ में आया? तभी ये मेमोरी हमें क्या लगती है, बड़ी लगती है, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो, ये जो है आपका, ये आपकी VIRTUAL MEMORY है, ये आपकी जो है लॉजिकल एड्रेस स्पेस है, यानी कि जो है आपकी सेकेंडरी मेमोरी है। यहाँ पर आपकी तीन बड़ी बड़ी प्रोसेस हैं जो कि इस वाली साइज से एक ही प्रोसेस बड़ी है। तो ये अब क्या करेगा, यहाँ पर जो आपका ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ पर आपने क्या किया, कुछ जैसे पी, पी जे, कुछ पी वन का पेज टू ले आए, पी टू का पेज टू ले आए, पी, पी वन का पेज थ्री ले आए, पी वन का पेज ज़ीरो ले आए, पी फाइव पेज ले आए पी टू का, और पी टू पेज ले आए पी थ्री का। इस तरीके से आप OPRATING SYSTEM में मेन मेमोरी में पेजेस ले आए। फिर यहाँ पे जो आपके फ्रेम्स हैं, यहाँ पर जो आपके फ्रेम है, आप उनमें कुछ कुछ प्रोसेस को लेके आओगे। तो यहाँ पर जो है हम पार्शियली प्रोसेस को लेकर आते हैं, और जिससे हमें ऐसा लगता है कि जो आपकी प्रोसेस है वो पूरी की पूरी आ रखी है और बहुत ही बड़ी मेमोरी हमारे पास है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हम स्वैप इन स्वैप आउट करवा रह, करवाते रहते हैं। हमें ऐसा लगता है कि जो सीपीयू जल्दी एग्जीक्यूट करता है, जो बहुत जल्दी जल्दी जो पेजेस चाहिए, इसलिए तो हम जो है पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम का यूज़ करते हैं, क्योंकि हम जो है उसी पेज को मेमोरी में रखना चाहते हैं जो सीपीयू उसको एग्जीक्यूट कर सके, ठीक है, सीपीयू को जिसकी ज़्यादा ज़रूरत हो। तो समझ में आया भाई? तो इसलिए ये कंसेप्ट होता है आपका VIRTUAL MEMORY का। तो हाउ VIRTUAL MEMORY work, किस तरीके से आपकी VIRTUAL MEMORY काम करती है। VIRTUAL MEMORY has become quite common this days in this scheme whenever some pages needed to loaded in the main memory for the execution and the memory is not available for those many pages. Then in that case, instead of spo-, stopping the pages from entering in the main memory, the operating system search for the RAM area that are least used in the recent time or that have that are not referenced and referenced and copied into, uh, the secondary memory to make the space for new pages in the main memory. Since all the procedure happen automatically, ये वाला जो प्रोसेस है वो ऑटोमेटिकली जो है वो चलता रहता है। Therefore it makes the computer feel like it having the unlimited RAM. ठीक है, हाँ जी, मैं आप चलो मैं आप, मैं आप सबसे एक चीज़ पूछना चाहती हूँ कि अब जो है ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करने का सोच रही हूँ मैं। तो ऑनलाइन क्लास पहले हम दो बजे करते थे, अगर आपको कोई और टाइम लगता है कि भाई हम दूसरे टाइम पे जो है ऑनलाइन क्लास लें, तो लाइव क्लास आप बता सकते हो कि किस टाइम हम लाइव क्लास स्टार्ट करें। तो फटाफट सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बता देना कि लाइव क्लास का जो टाइम है वो क्या रहना चाहिए, ठीक है, जिससे सारे बच्चे जो है क्लास में आ सकें, ठीक है। तो सारे आई उम्मीद है सारे के सारे बच्चे जो है कमेंट करेंगे। अब देखो भाई, ये आपका जो है मेन मेमोरी है, ये आपकी सेकेंडरी मेमोरी है, ये आपका पेज टेबल का बेस वन है, ये पेज टेबल का बेस टू है, ये आपकी पेज टेबल बेस वन है, ये आपका पेज टेबल बेस टू है। और आप सबको पता है कि frame, present bit, data bit, reference bit, dirty bit क्या होती हैं, ठीक है। ये हम मैं आपको सब कुछ करवा चुकी हूँ, करवा चुकी हूँ ना। फ्रेम जो होता है वो आपका कंपलसरी पार्ट, कंपलसरी फील्ड है, अदरवाइज बाकी सारी क्या है, ऑप्शनल है, ठीक है। तो यहाँ पर मेन मेमोरी में हम कुछ कुछ जो पेजेस हैं वही लेकर गए हैं, सारे नहीं लेकर गए हैं। ऊपर वाला जो पार्ट होता है वो आपको OPRATING SYSTEM के लिए रिजर्व होता है, ठीक है। क्लियर है भाई?
तो ये मुझे नहीं लगता करवाने की ज़रूरत है, आपको समझ में आ ही गया होगा। आप देख लो एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज क्या होते हैं VIRTUAL MEMORY के। तो एडवांटेज क्या होगा, degree of multi programming will increase. तो डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग को क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। User can run large application, बड़ी बड़ी एप्लीकेशन को भी यूजर क्या करवा पा रहा है, रन करवा रहा है। छोटी रैम होने के बावजूद भी जो यूज़र है वो बड़ी बड़ी एप्लीकेशन को क्या कर पा रहा है, रन कर पा रहा है। There is no need to buy more memory RAM. यहाँ पर जो है हमें बड़ी मेमोरी जो है ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम छोटी में ही काम चला पा रहे हैं। अब भैया इसकी एडवांटेज इतनी अच्छी दे रहा है तो कुछ डिसएडवांटेज भी होंगी। क्या दे रहा है, द सिस्टम बिकम स्लोअर। जो सिस्टम है वो आपका स्लो हो जाता है। क्यों भाई? क्योंकि बार बार आप स्वैपिंग करवा रहे हो, कभी सेकेंडरी मेमोरी में जा रहे हो, कभी मेन मेमोरी में लेकर आ रहे हो प्रोसेस को, फिर मेन मेमोरी से सेकेंडरी मेमोरी में लेके जा रहे हो, फिर सेकेंडरी से मेन में ला रहे हो, तो बार बार स्वैपिंग हो रही है, तो इससे जो स्पीड है वो कम हो गई है। It takes more time in switching between application. यहाँ पर ये ज़्यादा टाइम ले रहा है स्विच करने में। The user will have the lesser hard disk space for its use. जो यूज़र है वो कम स्पेस यूज़ कर रहा है, lesser hard disk space for its use. ठीक है, तो समझ में आया ये इसकी क्या हो जाएंगी, डिसएडवांटेज हो जाएंगी। कुछ क्वेश्चन देख लो भाई। Because of VIRTUAL MEMORY the memory can be shared among. VIRTUAL MEMORY जो होती है वो किसके बीच में शेयर की जाती है, प्रोसेस के बीच में, थ्रेड्स के बीच में, इंस्ट्रक्शन के बीच में या नन ऑफ द। तो प्रोसेस के बीच में ही आप VIRTUAL MEMORY को शेयर करोगे। हाँ जी, आगे देखो, dash is the concept in which the process is copied into main memory from the secondary memory according to the requirement. क्या बोल रहा है, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है हम प्रोसेस को कॉपी कर रहे हैं और फिर swap in and swap out करवा रहे हैं, तो वो आपका क्या हो जाएगा, डिमांड पेजिंग। क्या हो जाएगा, डिमांड पेजिंग। ठीक है, नेक्स्ट देखो, the copper, the pager concern with the pager जो होते हैं वो क्या होते हैं, individual page of process, entire process, entire thread, first page of a process. जो पेजर कंसर्न होते हैं वो आपके क्या होंगे भाई, वो आपके इंडिविजुअल पेज होता है, मतलब पेजर कंसर्न क्या होता है, इंडिविजुअल पेज होता है किसी भी प्रोसेस का। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्वैप स्पेस एग्जिस्टेंस। स्वैपिंग जो होती है वो कहाँ से होती है, आपकी सेकेंडरी मेमोरी से होती है। कहाँ पर होती है, स्वैप सेकेंडरी मेमोरी से। When a program tries to access a page, जब आप ट्राई करते हो किसी भी पेज को असेस करने के लिए, that is mapped in address space but not loaded in physical memory, then क्या होगा? क्या बोल रहा है, जब आप किसी पेज को असेस करना चाहते हो लेकिन जो है वो पेज आपको मेन मेमोरी में नहीं मिलता, तो उस केस को आप क्या बोलोगे, पेज फॉल्ट कहोगे। क्या कहोगे, पेज फॉल्ट अक्कर हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट देखो, effective access time that is E E A T, मतलब effective access time is directly proportional to, किसके प्रोपोर्शनल होता है effective access time, page fault के, हिट हिट के, मेमोरी एक्सेस टाइम क्या है, नन ऑफ द। तो पेज फॉल्ट की एसेस होता है क्योंकि पेज फॉल्ट होगा तो जो आपका इफेक्टिव एक्सेस टाइम है वो भी उसी के अकॉर्डिंग कॉरस्पॉन्डिंग होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा अभी ए ऑप्शन। ठीक है, हाँ जी, तो इफेक्टिव वर्सेस टाइम जो होता है वो आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके भाई, पेज फॉल्ट रेट के, ठीक है। जितने पेज फॉल्ट रेट होंगे उतना ही आपका जो मेमोरी इफेक्ट है, जितना ज़्यादा पेज फॉल्ट होगा उतना ज़्यादा टाइम जो है वो बढ़ता रहेगा, ठीक है। हाँ जी, प्रोसेस इज थ्रेशिंग। थ्रेशिंग कब होती है? It is spending more time paging than executing, कि ज़्यादा टाइम जो है वो पेजिंग में और मतलब एग्जीक्यूटिंग में डिपेंड करे। It's spending less time paging than executing, less time जो है करे पेजिंग के अंदर फिर एग्जीक्यूट करे, page fault occur, swapping can not take place. तो यहाँ पर जो है आपका क्या होगा भाई, थ्रेशिंग क्या होती है? थ्रेशिंग वो होती है जब वो ज़्यादा टाइम स्पेंड करे कहाँ पर, पेजिंग में, देन एग्जीक्यूटिंग। एग्जीक्यूटिंग से ज़्यादा टाइम जो है वो यहाँ पर स्पेंड करे तो वो आपका क्या कहलाता है, थ्रेशिंग कहलाता है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आ जाएगा अभी, ए ऑप्शन। अब देखो VIRTUAL MEMORY, VIRTUAL MEMORY जो होती है वो आपको फ्रेम एलोकेशन और पेज रिप्लेसमेंट में हम उसको डिवाइड करते हैं। तो how many frame are to be allocate to the process, की कितने पेज जो है आप एलोकेट करवाते हो, तो वो आपका क्या हो जाएगा, फ्रेम वो हो जाएगा। और पेज रिप्लेसमेंट कि which pages so is to be replaced, कि कौन सा पेज आप रिप्लेस्ड करवाने वाले हो, ठीक है। तो ये आपके पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम आ जाएंगे। तो भाई पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम आपके तीन होते हैं, first in first out, optimal और लीस्ट रिसेंटली यूज, और जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम वाला जो टॉपिक है वो हम कल करेंगे, और कल जो है वो आपका MEMORY MANAGEMENT वाला जो टॉपिक है वो पूरा का पूरा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और फिर जो है हम नया जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करेंगे, चाहे प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन स्टार्ट करें चाहे डेडलॉक स्टार्ट करें। अगर आप चाहते हो तो कमेंट करके बता देना, अदरवाइज जो है मैं कोई भी जो है टॉपिक स्टार्ट कर दूंगी, ठीक है। क्योंकि फाइल मैनेजमेंट भी रहता है, प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन भी रहता है, डेडलॉक भी रहता है, अभी तीन चार टॉपिक रहते हैं भी आपके OPRATING SYSTEM के अंदर, ठीक है। तो आई होप आपको क्लास अच्छी लगी होगी, लगी है तो हमेशा की तरह चैनल को लाइक करो, शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो चैनल को। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।